अयोध्या में भगवान राम का मंदिर मुगल बादशाह बाबर ने तोड़वाया था। पांच सौ साल बाद उसी जगह अब ram mandir बनने जा रहा है, तो विरोध करने वाले भी कम नहीं है। विरोध में कुछ तो तर्क चाहिए ही, तो इसलिए आज उन्होंने विवाद में फिर से बाबर की एंट्री करा दी। कहा यह कि मुगल बुरे नहीं थे, कुछ लूट कर थोड़े ही ले गए थे। मुगलों की यादें सजोने वाले ये कौन नेता हैं, ये आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले एक अच्छी तस्वीर आपको दिखा देते हैं। ram mandir ट्रस्ट ने बाबरी मस्जिद के पक्षकार इकबाल अंसारी को भी बाईस जनवरी को ram mandir उद्घाटन में आने का न्यौता दिया है। निमंत्रण से इकबाल अंसारी बेहद खुश नजर आ रहे हैं। कह रहे हैं कि रामलला की प्राण प्रतिष्ठा बड़ी खुशी का पल है और वो जरूर शामिल होंगे। लेकिन दूसरी तरफ ram mandir को लेकर सियासत रुकने का नाम नहीं ले रही। बिहार की नीतीश सरकार के मंत्री अशोक चौधरी ने कहा कि ram mandir बन जाने से क्या भूखों का पेट भर जाएगा, क्या लोगों को रोजगार मिल जाएगा? यही लॉजिक देते देते अशोक चौधरी यहां तक पहुंच गए कि मुगल भी यही भारत के थे, वो अंग्रेजों की तरह कुछ लूट कर नहीं ले गए, यहां का सब कुछ यहीं रखा। तो अशोक चौधरी ने उसे नैरेटिव को आगे बढ़ाया जो कल उनके उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव कह रहे थे कि मंदिर बनने से क्या हो जाएगा। इन सब पर बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री ने भी बहुत कुछ कहा है, वो भी आपको सुनवाएंगे और फिर बहस पर आएंगे।
मर्यादा पुरुषोत्तम है। हमारे राम जातिवाद से ऊपर है। हमारे राम संपूर्ण विश्व की एकता पर भरोसा करते हैं।
हिंदुस्तान जब मुगलों के शासन में था तो हिंदुस्तान कमजोर नहीं था, हिंदुस्तान मजबूत था, क्योंकि मुगल यहां से भागे नहीं थे। मुगल के पास जो था सब यही हिंदुस्तान में ही था। जो व्यक्ति के घर में खाना नहीं बन रहा है, जो व्यक्ति दो सौ छह महीना आठ महीना से दाल खाया नहीं है, वो भूखे पेट भगवान राम को कैसे भजेगा?
जो रावण के खानदान के लोग हैं उनका विचारों का चश्मा डिस्टर्ब है, उनमें कुछ ना कुछ भयंकर खोट है। रावण के खानदान के विचारे, और रावण के खानदान के चुप तो बैठेंगे।
भगवान राम के मंदिर के दिन बेरोजगारी खत्म करने का ऐलान, उसके लिए आरक्षण पे नौकरी देने का, ये सब साथ में होता तब तो भगवान राम के मंदिर का उत्साह दुगना तिगुना होता।
भूख लगेगा तो मंदिर जाइएगा, वहां तो दाने देना पड़ता है, है कि नहीं?
हमारे राम अधर्म करने वालों को ठिकाने लगाने में बिल्कुल भी नहीं सकुचाते।
हमारी मस्जिद हमने खो दी और वहां पर क्या किया जा रहा है आप देख रहे हैं। नौजवानों, क्या तुम्हारे दिलों में, हमारे दिलों में तकलीफ नहीं होती?
इन्हीं दोगलों को ठिकाने लगाना, इसीलिए हिंदू राष्ट्र चाहिए।
कहीं ऐसा ना हो कि मस्जिदें हमसे छीन ली जाए।
हम अपने सनातन की बात नहीं छोड़ेंगे। हम प्रत्येक हिंदू को जगा कर मानेंगे।
हिंदुस्तान का हर हिंदू जो है वो राम भगत है। ये हिंदुओं में डिवाइड कर रहे हैं।
इनकी हिम्मत है तो ये कह दें कि जहाँ पर राम का मंदिर बन रहा वहाँ पर हमारी सरकार आएगी तो मस्जिद बनवा देंगे, अस्पताल बनवा देंगे।